अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं लुबना और आप देख रहे हैं Lubna kitchenn। तो जैसे कि लो आप लोग अगर गोश्त खा के बोर हो गए हैं तो ये ये देखिए मैं आज लेके आई हूँ चने की दाल की मंगोचियाँ। ये बहुत ही डिलीशियस बनती है कि आप लोग इसे एक दफ़ा बनाएंगे तो बार-बार बनाने के लिए आपका दिल चाहेगा। तो आइए मेरे तरीके से आप बनाइए ये चने की दाल की मंगोचियाँ जो बहुत ही टेस्टी बनती हैं। आप लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो ये देखिए, ये मैंने इसको सजाया है हरे धनिए से और इसको खाते हैं हम रोटी या चावल से। तो आप भी बनाइए, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। तो बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने एक गिलास चने की दाल को चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। अब ये देखिए, मैंने मुझे एक पेस्ट बनानी है जिसमें दो बड़ी साइज़ की प्याज है, दो टमाटर हैं और हरी मिर्ची है थोड़ी सी, और ये है स्टेम है, ये उस आ, हरे धनिए की स्टेम है। अब ये सब हम पीस लेंगे आ, मिक्सर में डालकर इसका एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब ये देखिए चने की दाल उसी आ, मिक्सर के जार में हमने जो पेस्ट बनाया था उसे निकाल कर उसी जार में मैंने मिक्स ये बिना पानी डाले चने की दाल को पीस लिया है एकदम बारीक। तो ये मैंने एक बाउल में निकाल ली है। अब ये डालूंगी मैं हरा धनिया, पुदीना थोड़ा सा बारीक कटा हुआ, हरी मिर्ची थोड़ी सी बारीक कटी हुई और एक प्याज है बारीक कटी हुई। अब इसमें थोड़ा सा ज़ीरा मैं डालकर और इसमें डालूंगी थोड़ा सा बेकिंग सोडा और नमक डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। और फिर इसके अंदर लाल मिर्ची डाल के इसे भी अच्छी तरह मिला लेते हैं। और तेल गरम करके हाई फ्लेम पर मैं इसकी छोटी-छोटी पकौड़ियाँ तल दूँगी। तो ये इसी तरीके से बनाते हैं जैसे हम पकौड़ी तलते हैं, बस उसी तरीके से बनाई जाती है। तो दोनों तरफ से जब अच्छी तरीके से सिक जाए तो इसे निकाल लीजिए एक प्लेट में। ये देखिए मेरी कितनी अच्छी सॉफ्ट बनी है। तो आप लोग भी ऐसे ही बनाइए, ऐसे भी खा सकते हैं इसे। अब उसी तेल में हमने थोड़ा सा लहसुन बारीक कटा हुआ डाला और आप चाहो तो ज़ीरा भी डाल सकते हैं।
अब इसमें जो मैंने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च, लहसुन की पेस्ट बनाई थी, वो डाली और इसे थोड़ी देर हमने चलाया, भूना, इस, भूनने के लिए रखा। अब इसके अंदर थोड़ा गरम मसाला फ्लेवर के लिए डालेंगे। तो ये साबित गरम मसाला है, आप अपने हिसाब से जो आपके पास अवेलेबल हो वो ले लीजिए। अब मैं एक पेस्ट बनाऊंगी मसाले की। तो ये दो चम, डेढ़ चम्मच मैंने लाल मिर्च ले ली है, एक छोटा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया पिसा हुआ, हल्दी है आधा चम्मच, ये धनिया पाउडर है एक चम्मच और ये नमक है, आप अपने हिसाब से लीजिए। मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक लिया है। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसकी एक पेस्ट बना लेते हैं। अच्छी तरीके से चम्मच से हिला लीजिए और इसकी एक पेस्ट तैयार करके रख लीजिए। अब ये देखिए मेरी जो मैंने मसाला किया था प्याज का, तो वो भी अच्छी तरीके से थोड़ा सुनहरा हो गया है। तो इसमें मैंने ये जो मैंने मसाला बनाया है सूखे पाउडर, उसकी पेस्ट बनाई है, वो डालकर इसे भूनना है। अच्छी तरह चलाते जाइए और इसे भूनते जाइए मसाले को। थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको थोड़ी देर भून लेंगे। फिर इसके अंदर थोड़ी सी हमने यह आधी प्याली दही डाल के इसे हमें अच्छी तरीके से भूनना है जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए। तो ये देखिए तेल भी हमारा ऊपर आता जा रहा है। ये माशाल्लाह से देखिए अच्छी तरीके से भुन गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी। तो ये मैंने एक लीटर से ऊपर पानी डाल दिया है क्योंकि हमारी मंगोचियाँ पानी पिएंगी तो इसीलिए ज़्यादा पानी डालिए। अब जब पानी में उबाल आ जाए तो हमने इसमें मंगोचियाँ डाल दी हमारी। अच्छी तरीके से जितनी आप डालना चाहें डालिए, ऐसे भी खाना है आप ऐसे भी खा सकते हैं इसे। तो ये मैंने सारी मंगोचियाँ इसमें डाल दी। अब इसको ढक्कन से ढक दीजिए, पाँच दस मिनट इसे पकने के लिए छोड़ दीजिए। तो ये देखिए हमारी बन के तैयार हो गई है। पाँच मिनट बाद मैंने देखा तो एकदम इसके अंदर ये अच्छा थोड़ा पानी भी सूख गया था। तो मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इस पर गरम मसाला छिड़क दिया ऊपर से और इसको ढक्कन ढक के रख दी पाँच मिनट के लिए ताकि तेल ऊपर आ जाए। ये देखिए अब तेल ऊपर आ गया है पाँच मिनट बाद। तो इसमें मैंने डाला हरा धनिया और इसको डाल के ऊपर नीचे कर चला दिया। अब मैं इसे डिश आउट करूँगी। तो आप भी अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मेरी डिश को लाइक करें, मेरे चैनल में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मंगोचियाँ कैसी लगी और आप लोग इसको बनाना चाहें तो बना के ज़रूर खाएं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। जब तक दुआओं में याद रखें और इसे ज़रूर बनाएं। अल्लाह हाफिज़।